Hello hello, good morning friends, कैसे हैं सब? I hope सब अच्छे होंगे, सब एकदम भले चंगे होंगे। और आज है दिन फ्राइडे, और फ्राइडे के साथ में आज है लोहड़ी, तो आप सबको लोहड़ी की ढेर सारी शुभकामनाएं। और बस मैं अभी नहा धो के तैयार होके आई हूँ, तो अभी मैं जा रही हूँ फटाफट से। फ्राइडे है ना, तो पहले पूजा कथा कर लूँ, उसके बाद में लोहड़ी में जो पकवान वगैरह बनाते हैं, तिल के लड्डू वगैरह, वो सब भी मुझे बनाना है। एक आध मैं सोच रही हूँ नई चीज भी बनाऊँ, तो पहले मैं पूजा कथा कर लूँ, क्योंकि तिल गुड़ ये सब तो मैं ले आई थी, लेकिन अभी मुझे बनाना है, तो दिन में ही बना लूंगी। सुखो, अरे मेरा सुखो।
तो बस आके मैंने तुरंत अभी ये पूजा के बर्तन मांजे, पूरी अलमारी साफ़ की है, मतलब पूरा मंदिर साफ़ किया, उसके बाद पूरा सामान लगाया है। ये गुड़ चना का भोग लगाती हूँ जो आज, वो सब लगाया है सारा सामान। आज मैं फूल लेने नहीं जा पाई हूँ, या तो मैं ले आती हूँ या इनसे मंगा लेती हूँ, या कभी कभी नीचे भी दिख जाते हैं, यहाँ भी बेचने आते हैं, निकलते दिख जाते हैं तो ले लेती हूँ। लेकिन आज मुझे टाइम नहीं मिल पाया सुबह काम की वजह से, तो मैं अभी ऐसी कथा कर ले रही। और बस कथा वगैरह करके भगवान जी का नहाया हुआ जो पानी था वो अभी मैंने पौधों में डाला, तो फिर साथ ही साथ मैंने सारे पौधों में भी पानी डाल दिया है। और ये देखिए मेरी तुलसा जी ना, ये पूरी मुरझा गई थी, इनकी कोई भी आशा नहीं थी कि इनमें कुछ बचा है तुलसा माता, लेकिन इनमें ये जितना ये दिख रही ना, ये पूरी दोबारा से पत्तियाँ आई थी, क्योंकि थोड़ा थोड़ा सा अंदर हरा था ना, तो फिर वो निकल आई थी पत्तियाँ। तो ये सारे उसी हिसाब से अभी मेरे पास बीज रखे हैं, मैं दोबारा से भी लगा सकती हूँ। मैंने कुछ बीज पहले रख लिए थे तुलसा माता के निकाल के, और अभी भी लगे हुए हैं, तो मैं वही देख रही थी कि गमलों में नए पौधे हो जाएंगे। और उसके बाद में तुरंत ही मैंने ये कपड़े धो के रखे थे, तो ये भी तुरंत डाल दे रही हूँ मैं सूखने के लिए। Ayan को गर्म पानी से हाथ पैर धुला दिए, तो उसको तो नहलाया नहीं है। और उसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में, तो चलिए यहाँ पर कर लेते हैं अब तैयारी शुरू तुरंत।
तो चलिए मैं फ्री हो गई हूँ, फटाफट से अपने त्योहार वाली रेसिपी बना लेते हैं। तो बस मैं अभी किचन खाली करके वही तैयारी करने जा रही थी, क्योंकि तिल के लड्डू और मैं सोच रही हूँ मैं इस बार गुड़गट्टा बनाऊँ। गुड़गट्टा एक बहुत अच्छी रेसिपी होती है जो कि हमने बचपन में हम सबने खाई होगी, लेकिन आज फिर से बचपन बना लेंगे। हाँ हाँ, गोलगप्पा नहीं, गुड़गट्टा।
नहीं खाना है? तो ये गुड़ रखा है, ये 1 किलो का गुड़ है, इसमें से थोड़ा सा निकाला था मैंने भोग लगाने के लिए, बाकी का रखा है। तो पहले मैं इसे तोड़ लूँ क्योंकि लड्डू बनाने के लिए भी टूटा हुआ चाहिए और वैसे गुड़गट्टा के लिए भी। पूरा घर ढूंढ डाला, पूरी राशन की बकेट ढूंढ डाली, ये रखा है यहाँ डिब्बा भरा, पूरी राशन की बकेट मैंने छान डाली। मैं कहा जल्दी हो जाए काम थोड़ा, जब जल्दी करो तो और देर होती है।
तो कभी कभी ना दिमाग में इतने सारे काम हो जाते, मतलब इतनी सारी चीज़ें घूमती है, खुद नहीं पता होता कि हमारी रखी हुई चीज़ कहाँ रखी है। तो मैं बहुत देर से मूंगफली का डब्बा ढूंढ रही थी, नहीं मिल रहा था। और जब कभी जल्दी कर रहे हो ना तो और नहीं मिलता है। और मैंने उस दिन सारा राशन भर के रखा था, तो बस अभी ये मिल गया तो मैं इनको भून ले रही हूँ, क्योंकि हम जो गुड़गट्टा बनाएंगे ना उसमें मूँगफली डालेंगे क्रश की हुई, भुनी हुई। तो या तो आपके पास पहले से भुनी हुई है तो और अच्छी बात है, नहीं है तो इस तरीके से जो मूँगफली होती है उनको भून के इनके छिलके निकाल के उनका थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। तो बस अभी मूंगफली ठंडी होने के लिए रख दी है। और यहाँ पर साथ में ही मैंने चाय भी चढ़ा दी है अपने लिए, क्योंकि मैंने अभी जो व्रत में चाय पीती हूँ ना कथा के बाद वाली, वो नहीं पी है अभी मैंने। तो यहाँ पर मैंने ये गुड़ निकाल लिया है, इसमें से थोड़ा सा ही गुड़ निकला है, वरना पूरी जो पारी होती ना 1 किलो वाली वो है। तो या तो चाकू से मैं इसको छोटा छोटा काट लेती या कद्दूकस कर सकते हैं, लेकिन हम अपन लोगों के पास इतना टाइम कहाँ होता है कि इतना करते रहो। तो जल्दी से मैंने इसको एक लिया है साफ़ कपड़ा धुला हुआ, उसी में इस तरीके से मैं पूरा ऐसे चकले से इसको थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा सा तोड़ ले रही हूँ। तो आधा हो जाएगा गुड़गट्टे के लिए और आधा हो जाएगा लड्डू बनाने के लिए, क्योंकि अब मौसम आ गया तिल के लड्डू का। संक्रांत आती है तो तिल के लड्डू पहले याद आते हैं। और उसके बाद में यहाँ पर मैंने एक कटोरी में थोड़ा सा घी रख लिया है, थोड़ी सी सौंफ रख ली है, और ये Ayan का टिफ़िन है, ये इसका लंच बॉक्स है, तो इसी में मैं बनाऊंगी गुड़गट्टा। तो मैंने इसमें लगा दिया है चारों तरफ अच्छे से घी। घी इसमें खूब अच्छे से लगा देना है ताकि चिपके ना, आराम से निकल आए। तो सब जगह लगा दिया है। मूंगफली भुनी हुई ठंडी हो गई थी तो इनके भी मैं छिलके ऐसे हाथ से मसल के सारे निकाल दे रही हूँ। मैं भुनी हुई मूंगफली नहीं लाती हूँ, हमेशा मैं कच्ची वाली लाती हूँ, क्योंकि मैं लाती हूँ पोहा वगैरह या कुछ बनाने के लिए, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें बनाने के लिए, तो मैं उसमें कच्ची फ्राई करती हूँ, तो मैं भुनी हुई नहीं लेके आती हूँ, तुरंत भून लेती हूँ। उसके बाद ऐसे मैंने इसको खल्लड़ से ऐसे क्रश करके छोटा छोटा सा कर लिया है। तो बस ये सारी चीज़ें लगा के रख दी हैं, पहले चाय वाय पी लें फिर बनाएंगे।
तो बस यहाँ पर ये मेरी चाय तैयार रखी है, तो आ जाइए आप लोग भी चाय पी लेते हैं। अभी मैंने जल्दी से पी के आती हूँ, वैसे ही सब सारा सामान लगा के रख दिया था। और उसके बाद मैंने आके अभी रखी है कढ़ाई। कढ़ाई में डाला है थोड़ा सा घी, लगभग 1 चम्मच है बड़ा चम्मच। और जैसे घी मेल्ट हो गया है तो मैंने 1 चम्मच के बराबर इसमें पानी डाल दिया है ताकि गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। थोड़ा सा पानी रहेगी तो गुड़ जल्दी मेल्ट हो जाएगा। उसके बाद में मैंने ये आधा गुड़ ले लिया है उसमें से और ये गुड़ मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। और उसके बाद बस गैस को थोड़ा सा धीमा कर देंगे, मतलब मीडियम पे कर दिया ताकि ये धीमे धीमे गुड़ मेल्ट होता रहे। और बस अब हो गया, बहुत आसान है, अब कुछ नहीं करना है, बस इस गुड़ को चलाते रहना है। लेकिन ये बहुत अच्छा लगता है बनने के बाद में, एकदम सोंधा सोंधा खाने में बहुत मज़ा आ जाती है। बस इसमें गुड़ का ध्यान रखना है कि गुड़ जलने ना पाए, इसमें स्मेल ना आने पाए, मतलब एक जली हुई सी होती है वो ना आने पाए, इसलिए गैस को धीमा रखना है और लगातार चलाते रहना है। तो ये देखिए गुड़ अच्छे से पक रहा है। अगर ये जो एक बहुत डार्क कलर वाला गुड़ होता है ना, अगर वो लेंगे तो उसमें थोड़ा गुड़गट्टा और डार्क बनेगा। इससे भी एक लाइट आता है, वो वाला लेंगे तो और लाइट कलर का बनेगा। मेरा जो एक बीच वाला कलर वाला होता है वो वाला गुड़ है। और उसके बाद मैंने एक कटोरी में पानी भी रख लिया है, तो साथ ही साथ मैं बार बार चेक भी करती जा रही हूँ। और ये देखिए अभी ये तार बहुत नरम था, तो जब एकदम वो कड़क हो जाता है ना, जैसे कि गुड़ की पापड़ी बनाते हैं मूँगफली वाली, एकदम टूटने वाली कांच की तरह हो जाता है, वैसा करना है ताकि हमारा एकदम जोरदार गुड़गप्पा बने। <laughs> तो मैं बराबर गुड़ को चेक करती जा रही हूँ, पानी में डाल के थोड़ा सा वेट करके देखना है कि गुड़ अच्छे से पक चुका हो। तो बिल्कुल उसी स्टेज पे गुड़ पहुँचने वाला है, तब गुड़ एकदम कड़क हो जाता है, वो स्टेज होती है। तो इस वाली स्टेज पे क्या करना है, हमें डालना है थोड़ा सा खाने वाला मीठा सोडा। तो मैंने पहले से निकाल के रख दिया है, ये देखिए लगभग एक छोटी चम्मच जितना है। और इसको तुरंत चला के तुरंत गैस को बंद कर देना है। बस इसी स्टेज पे जो मैंने वो टिफ़िन रखा था ना, कोई बर्तन रखा था, उसमें तुरंत पलट लेना है। इसको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगाना है ताकि गुड़ चिपकने ना पाए, क्योंकि गुड़ अच्छे से पक चुका है, ठंडा हो जाएगा तो ये चिपकने लगेगा। और बस इसमें डाल देना है और इसको बराबर कर देना। ऊपर से जो मूंगफली वगैरह रखी है वो डाल देंगे। तो मैंने ये ऊपर से डाल दी है इसमें मूंगफली चारों तरफ से। और उसके बाद में थोड़ी सी जो सौंफ रखी थी सौंफ डाल देंगे। सौंफ थोड़ा सा अगर जिन लोगों को पसंद है तो वो अच्छे से डाल दें, वरना थोड़ा कम ही डालें, क्योंकि ज़्यादा मैंने थोड़ी सी ज़्यादा डाल दी थी ना सौंफ। ये देखिए ज़्यादा दिख रही है और सजाने के उससे तो मुझे ज़्यादा सौंफ का टेस्ट उतना अच्छा नहीं लगता है। मूंगफली तो जितनी डाल दो उतना ही अच्छा लगेगा। और बस इसे अभी ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और उसके बाद में अब मैं तुरंत ही कर ले रही हूँ लड्डुओं की तैयारी। पहले मैं सोच रही थी कल कर लूँगी, उतना टाइम नहीं मिल पाता है Ayan के काम से। फिर मैंने कहा चलो आज ही फैलाया है तो आज ही बना लेते हैं, फिर कल के लिए नहीं छोड़ते हैं। तो यहाँ पर मैं तिल भी भून ले रही हूँ।
तो यहाँ पर मैंने तिल ले लिया है और बस इसको एक पैन में रख के थोड़ा सा इनको रोस्ट कर लेते हैं। 3-4 मिनट तक अच्छे से भून लेना है, ये जलने ना पाए। और मैं इस तरीके से बनाऊंगी लड्डू ताकि, क्योंकि अगर आप दो लोग हो तो फटाफट फटाफट लड्डू बांध लेते हो, अगर अकेले बांधना है तो थोड़ा सा ये होता है ना, तिल के लड्डू जब बांधते हैं तो सूखने लगता है ये, तो इसमें थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो मैंने वही कढ़ाई ली है, ज़्यादा अच्छे से साफ़ नहीं हो पाई है क्योंकि गुड़ चिपक गया था। तो उसी में मैंने फिर से 1 चम्मच घी डाला है, थोड़ा सा पानी डाला है, उसके बाद जो बचा हुआ गुड़ था वो गुड़ डाला है। गुड़ मेल्ट होने लगा है और इसको ऐसे ही आराम से पकाते जाएंगे। और इसको तब तक पकाना है, इतना ज़्यादा नहीं पकाना है कि बहुत ज़्यादा टाइट कर देना है इसकी चाशनी। इसको इतना पकाना है कि मतलब थोड़ा सा टाइट हो जाए, मतलब थोड़ा सा नरम से हल्का सा टाइट होने वाला होता है उतना तक करना है। तो इसको भी बराबर में चेक करती जा रही थी। और उसके बाद क्या करना है, जब इस स्टेज पे पहुंच जाए तो एक चीज़ करना है कि ताकि हमारे लड्डू थोड़े से लाइट बने। लाइट लड्डू बनते हैं ना तो उसमें क्या होता है कि मतलब हल्के हल्के से एकदम टूटने वाले खस्ता टाइप के लड्डू जो हलवाई लोग के बनाते हैं ना तिल के लड्डू, उसमें थोड़ा सा मीठा सोडा डाल देते हैं, बिल्कुल ज़रा सा। तो मैं इसमें जब एकदम गुड़ पक चुका होगा तब इसमें थोड़ा सा डालूंगी मीठा सोडा। ये देखिए थोड़ा सा डाल दिया है मैंने, हल्का सा। आप ना डालना चाहे तो ऐसे ही बना लें। और उसके बाद थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया था, उसके बाद ये तिल डाल दिया है और बस सबको अच्छे से मिक्स कर देना है। तो ये देखिए जितना मैंने गुड़ लिया था उतना ही मैंने तिल लिया था, बराबर बराबर मात्रा में लिया था। और यहाँ पर मैंने एक थाली में लगा लिया है थोड़ा सा घी, और जितने जितने बड़े मुझे लड्डू बनाने हैं उतना उतना मैं ये गुड़ और तिल को ऐसे छोटा छोटा करके चारों तरफ फैला ले रही हूँ, ताकि इनको उठा उठा के तुरंत लड्डू बन जाएंगे। तो अगर आप अकेले बना रहे हो तो ऐसे फटाफट फटाफट बना सकते हो। जल्दी से सारे मैं ऐसे फैला दे रही हूँ ताकि ये सूखेगा भी नहीं और तुरंत बन जाएगा और हाथ भी नहीं जलेंगे आराम से, और घी लगा है तो चिपकेगा भी नहीं। तो बस क्योंकि मुझे लग रहा था ना मैं अकेले इस बार कैसे करूँगी, क्या करूँ, बनाऊँ कि नहीं बनाऊँ, तो फिर मैंने कहा चलो हिम्मत करके, क्योंकि Ayan की भी तबीयत ख़राब रही है ना तो उतना समझ में नहीं आ रहा। और ये लड्डू बनाने के बाद में थोड़ा सा जिनका शेप इधर से उधर हो रहा था तो इनको मैं और थोड़ा सा अच्छा से कर दे रही हूँ। और ये देखिए लड्डू बन के तैयार है।
तो दोस्तों ये बन गया हमारा गुड़गट्टा और ये बन गया तिल के लड्डू। दोनों चीज बना ली मैंने। अभी गुड़गट्टा अच्छे सेट नहीं हुआ, थोड़ा सा और ठंडा हो जाए तब मैं इसको निकालूंगी। लड्डू भी थोड़े से सूख जाए तब इनको भर के रखूंगी।
तो ये गुड़ का गट्टा अभी ठंडा नहीं हुआ है, जब ठंडा हो जाएगा तब मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। और यहाँ मैं थोड़े से Ayan के लिए मखाने भून रही थी क्योंकि Ayan की मैडम आने वाली हैं पढ़ाने। तो चलिए यहीं पर इस वीडियो को भी मैं एंड करती हूँ। मिलूंगी आप लोगों से फिर एक नए वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, न्यू है तो सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए bye, love you all, take care, happy Lohri, bye.